हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं ओप्स कॉन्सेप्ट। ओप्स मतलब Object-oriented Programming। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरा पिछला एपिसोड देखा होगा तो उसके अंदर आपको थोड़ा सा आइडिया आ ही गया होगा कि किस तरीके से ओप्स होता है और ओप्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके अंदर सात से आठ कॉन्सेप्ट है, उसमें से हम लोग अभी दो कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं, जिसमें फर्स्ट है Class, उसके बाद हम लोग सीखेंगे Object। ठीक है फ्रेंड्स, तो Class कैसे आपको डिक्लेयर करना है, Object आपको कैसे बनाना है, तो ये सब हम लोग इस एपिसोड के अंदर सीखने वाले हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन, what is Class। ठीक है फ्रेंड्स, तो खास करके आपको जब आप इंटरव्यू देने जाओगे तो वहाँ पे इंटरव्यूअर आपको पूछ सकता है, क्योंकि आप बिगिनर हो, आप फर्स्ट टाइम coding सीख रहे हो और आप फर्स्ट टाइम जॉब लेने जा रहे हो, तो आपको coding के कोई भी कॉन्सेप्ट आपको पूछे जा सकते हैं। तो आपको पूछेगा तो what is Class। तो हम लोगों ने अभी पिछले एपिसोड जो थे पार्ट टू के अंदर हम लोगों ने देखा था फंक्शन। तो फंक्शन के अंदर क्या था, तो था सिंपल कोड, और वो कोड को हम लोग मल्टीपल टाइम यूज कर रहे थे। तो Class भी सेम है, Class के अंदर भी होता है सिंपल कोड, लेकिन Class जो होता है वो होता है ग्रेट कॉम्बिनेशन ऑफ कोड, और उसके अंदर होता है वेरिएबल और फंक्शन। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपने फंक्शन अच्छे से प्रैक्टिस किया होगा तो फंक्शन के अंदर भी हम लोग वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते थे और उसके अंदर का जो कोड था वो हम लोग सिंपल रीयूज कर रहे थे। लेकिन Class उससे थोड़ा आगे है। Class के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे Class लिखा हुआ है, उसके बाद Class का नाम और इसके अंदर डेफ और यहाँ पे फंक्शन और उसका कोड, फिर फंक्शन का कोड। मतलब ये जो Class है इसके अंदर उसके खुद के वेरिएबल भी होते हैं और उसका खुद का फंक्शन भी होता है। जैसे हम लोगों ने ऑर्डर Class बनाया, तो जैसे हम लोग ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं, हम लोग प्रोडक्ट शॉपिंग करते हैं, तो उसके अंदर टोटल करना होगा, तो वो जो प्रोडक्ट है उसका हम लोग टोटल कैसे करेंगे, मतलब Class के अंदर कैसे करेंगे। तो पहले तो हम लोग Class बनाएंगे कुछ इस तरीके से, फिर उसके अंदर हम लोग डिफाइन करेंगे फंक्शन। मतलब एक होता है कंटेनर, पूरा ये जो ऑर्डर है ये पूरा कंटेनर हो गया। फिर इसके अंदर उसके होते हैं वेरिएबल और उसके खुद के होते हैं फंक्शन। तो इस तरीके से मतलब जो, जो प्रॉब्लम होता है coding के अंदर वो हम लोगों ने इसके अंदर थोड़ा अच्छे से ऑर्गेनाइज कर दिया। मतलब ये जो ऑर्डर Class है इसके अंदर खाली ऑर्डर के रिलेटेड ही चीज़ होगा, दूसरा कुछ भी इसके अंदर हम लोग नहीं भरेंगे। जैसे कस्टमर की डिटेल इसके अंदर हम लोग नहीं डालेंगे, ऑर्डर के अंदर हम लोग ऑर्डर के रिलेटेड ही हम लोग चीज़ें हैंडल करेंगे। और जो ऑनलाइन प्रोडक्ट दिखते हैं तो प्रोडक्ट का हम लोग अलग Class बनाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से जो हमारी प्रॉब्लम होती है वो हम लोग अच्छे से एकदम डिवाइड करते हैं, उसको हम लोग अच्छे से आर्किटेक्ट कर सकते हैं। तो ये सब हम लोग कैसे करेंगे? तो वो हम लोग करेंगे यूजिंग Object-oriented programming. ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके अंदर अभी तो हम लोग फिलहाल Class ही सीख रहे हैं, तो पहले तो हम लोग Class बनाना सीखेंगे, उसके बाद Object और उसके बाद और भी सारे कॉन्सेप्ट है वो हम लोग आगे के एपिसोड में देखेंगे। लेकिन सबसे पहला जो स्टेप है वो है Class बनाना। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। तो Class के अंदर मैंने जैसे बोला कि होता है वेरिएबल और फंक्शन। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग सीख रहे हैं Object-oriented programming. तो जो Class के वेरिएबल होते हैं उसको हम लोग बोलते हैं डेटा मेंबर। तो फ्रेंड्स सुनने में ये काफ़ी फैंसी लगता है, लेकिन अभी हम लोग जैसे कॉन्सेप्ट सीखते हैं, मतलब हम लोग जिस इन्वायरमेंट में काम करते हैं उस तरीके से हम लोग को हमारा जो कपड़ों का पेरा होता है वो अलग-अलग हो जाता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूँ तो अगर आप फायर फाइटर हो तो आपको कुछ अलग तरीके के कपड़े पहनने पड़ेंगे। अगर आप ऑफिस के अंदर काम करते हो तो आपको सूट और टाई वो सब में आपको जाना पड़ेगा। मतलब जिस तरीके से हमारा एनवायरनमेंट होता है उस तरीके से हम लोग को ढलना पड़ता है, उस तरीके से चीज़ें थोड़ी चेंज होती है। तो अभी हम लोग सीख रहे हैं Object-oriented programming. तो इसके अंदर जो Class के अंदर जो वेरिएबल होता है, जैसे आप देख सकते हो नंबर वन, नंबर टू, ये इसके अंदर वेरिएबल है। तो इसको हम लोग वेरिएबल नहीं बोलते, इसको हम लोग बोलते हैं डेटा मेंबर। और जो फंक्शन होता है जैसे एग्जीक्यूट फंक्शन है, इनिट फंक्शन है, इसको हम लोग बोलते हैं मेंबर फंक्शन। तो डेटा मेंबर मतलब वेरिएबल के अंदर हम लोग डेटा सेव करते हैं तो इसको, इसलिए इसको बोलते हैं डेटा मेंबर। और जो फंक्शन होता है उसको हम लोग बोलते हैं मेंबर फंक्शन। तो इसके अंदर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जैसे बोला कि टेक इंटरव्यू के अंदर टेक्निकली आपको पूछा जा सकता है, तब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। तो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तो Class का सिंटेक्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो सिंटेक्स वर्ड है तो इसका क्या मीनिंग होता है? तो कोडिंग के अंदर अगर आपने मेरे पिछले एपिसोड देखे होंगे तो उसके अंदर मैंने काफ़ी बार सिंटेक्स वर्ड यूज़ किया। सिंटेक्स मतलब किस तरीके से हम लोग को कोड लिखना है, तो Class का सिंटेक्स मतलब Class को किस तरीके से लिखना है। तो जो Class का सिंटेक्स है वो आप देख सकते हो, आपको लिखना है Class. जैसे हम लोग फंक्शन के अंदर लिख रहे थे डी ई एफ, उसी तरीके से Class के अंदर लिखना है आपको Class. उसके बाद जैसे हम लोग फंक्शन को नाम दे रहे थे उसी तरीके से Class को आपको नाम देना है। उसके बाद अंदर Class का पूरा कोड आएगा। तो एक सिंपल सा सिंटेक्स मैंने अभी आपको दिखाया, लेकिन Class खाली इतने में आपका Class खत्म नहीं होता। Class के अंदर आता है डेटा मेंबर और मेंबर फंक्शन, तो वो भी आपको यूज़ करना है, डिफाइन करना है, तभी आप Class का यूटिलाइज कर पाओगे, उसको यूज़ कर पाओगे। तो Class, Class का नाम और इसके अंदर आप लोगों को डिफाइन करना है उसके फंक्शन, और इसके अंदर आप उसके जो वेरिएबल है वो भी आप डिफाइन कर सकते हो। फिलहाल तो मैंने सिंटेक्स के अंदर नहीं डाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर हम लोग यहाँ पे छोटा सा एग्जांपल देख लें तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक इनिट फंक्शन बनाया और इसके अंदर मैंने यहाँ पे पैरामीटर पास किया है। उसके बाद जो पैरामीटर की वैल्यू है उसको आप देख सकते हो यहाँ पे सेल्फ डॉट उसके बाद नंबर वन और यहाँ पे सेल्फ डॉट नंबर टू। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे देख सकते हो फ़ंक्शन के अंदर भी मैंने सेल्फ लिखा है, फिर ये जो एग्जीक्यूट है उसके अंदर भी मैंने सेल्फ लिखा है। तो ये सेल्फ क्या है, तो सिंपल इसको हम लोग बोलते हैं data member which represent class itself. मतलब ये जो आप देख सकते हो यहाँ पे जो मैंने सेल्फ लिखा हुआ है, सेल्फ मतलब एक Class खुद हो जाता है। तो ये Class के अंदर जो जो चीज़ें होती है उसको आपको कैसे यूज़ करना है, तो यूजिंग सेल्फ आपको हर जगह पे लिखना पड़ता है सेल्फ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो सेल्फ डॉट उसका यहाँ पे जो भी वेरिएबल होगा वही आपको मतलब यहाँ पे डिफाइन करना है, मतलब सेल्फ का इन शॉर्ट आपको यूज़ करना है। और ये जो Python है इसके अंदर जो भी आप फंक्शन बनाओगे Class के अंदर, हर एक फंक्शन के अंदर आपको यहाँ पे सेल्फ लिखना ही है और वो बाय डिफ़ॉल्ट उसके अंदर आ ही जाता है और हर बार आपको यूज़ करना है। तो आप सिंटेक्स के अंदर भी देख सकते हो, यहाँ पे भी मैंने सेल्फ लिखा है, यहाँ पे भी मैंने सेल्फ लिखा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से Python काम करता है, जहाँ पे आपको पहले Class लिखना है, उसके बाद यहाँ पे Class का नाम, उसके बाद यहाँ पे उसके सारे फंक्शन आएंगे। और जो फंक्शन है उसके अंदर एक कंडीशन है, जो पहला पैरामीटर होता है वो होता है Class खुद, मतलब सेल्फ, मतलब खुद। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेल्फ आपको कंपलसरी पास करना है। उसके बाद फंक्शन की बॉडी और उसका जो कैलकुलेशन है वो सेम है, उसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं है। खाली आपको जो भी उसके जो वेरिएबल है वो आपको कैसे यूज़ करना है, तो हर जगह पे आपको लिखना है सेल्फ, उसके बाद आपको लिखना है डॉट, और उसके बाद वो जो भी वेरिएबल होगा, फंक्शन होगा, वो आप इजीली यूज़ कर सकते हो। तो इसका हम लोग प्रैक्टिकल देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम लोग देख लेते हैं Object, क्योंकि Object के अलावा हम लोग Class को यूज़ नहीं कर सकते, तो इसलिए हम लोग को Object बनाना पड़ता है। तो what is object? It is instance of class which will has class variable and function access. मतलब Object जो होता है फ्रेंड, इसके अंदर मतलब ये जो नाम है, जैसे Class है, फिर इंस्टेंस है, Object है, मतलब ये नाम एकदम काफ़ी फैंसी है, लेकिन ये चीज़ एकदम सिंपल है। ठीक है फ्रेंड, इसके अंदर कुछ भी कॉम्प्लेक्स नहीं है। Object क्या होता है, तो एक सिंपल सा वेरिएबल है, तो मैं वेरिएबल बोलूँगा तो आपको काफ़ी ईजी पड़ेगा। तो ये रहा Class, इसका हम लोग बनाएंगे यहाँ पे सिंपल वेरिएबल। तो जैसे हम लोग वेरिएबल को नाम देते हैं उसी तरीके से आपको Object को भी नाम देना है, और इक्वल टू के बाद आपको ये जो Class का जो भी नाम दिया होगा वो आपको यहाँ पे रखना है। और ये जो इनिट मेथड है इसको हम लोग कंस्ट्रक्टर बोलते हैं, इसको हम लोग फ्यूचर एपिसोड में काफ़ी डीपली देखेंगे।
लेकिन अभी फ़िलहाल याद रखो तो यहाँ पे जो कंस्ट्रक्टर होता है, इसकी जो बॉडी होती है, पैरामीटर होता है, उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे Class डिफाइन करते हैं। मतलब यहाँ पे ये जो सेल्फ है इसको छोड़ दो, ये बाय डिफ़ॉल्ट उसके अंदर रहता ही है। इसके अलावा जो पैरामीटर यहाँ पे रखे हैं उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पे पैरामीटर पास करते हैं। उसके बाद ये Object के अंदर आ जाता है, पूरे ये वेरिएबल आ जाते हैं और ये फंक्शन भी आ जाता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे which will has class variable and function access, मतलब ये जो हेड Object है इसको एक्सेस मिल जाता है एग्जीक्यूट फंक्शन यूज करने का, नंबर वन नंबर टू को एक्सेस करने का एक्सेस उसको मिल जाता है। ठीक है फ्रेंड, मतलब ये जो Class है इन शॉर्ट ये Class के पूरी एक कॉपी बन जाती है और वो इस Object के अंदर सेव हो जाता है और इस Object का यूज करके डॉट यहाँ पे हम लोग उसका फंक्शन कॉल कर सकते हैं, उसके वेरिएबल हम लोग एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे एडिशन Class है, मतलब इसके अंदर दो नंबर का एडिशन हो रहा है, इसलिए यहाँ पे नंबर वन और नंबर टू किसी इस तरीके से पास किया है। उसके बाद ये जो पैरामीटर है इसकी वैल्यू उसके वेरिएबल में सेव किया है। फिर उसके बाद यहाँ पे self number one number two का एडिशन यहाँ पे सिंपल रिटर्न किया है। एकदम सिंपल सा कोड है और इसको हम लोग थोड़ा कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। जैसे यहाँ पे ऑर्डर Class है, इसके अंदर भी इनिट मेथड है और इसके अंदर एक यूजर डिफाइंड मेथड है जो है टोटल प्राइस, मतलब इस ऑर्डर के अंदर जितने भी प्रोडक्ट होंगे उनकी यहाँ पे वो मुझे टोटल करके रिटर्न करेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जब मैंने ऑर्डर का Object बनाया तो इसके अंदर मैंने यहाँ पे पास किया है एरे और उसके अंदर यहाँ पे है डिक्शनरी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन शॉर्ट ये प्रोडक्ट्स मैंने यहाँ पे Class का जो वेरिएबल था उसके अंदर सेव कर दिया। उसके बाद सेल्फ डॉट प्रोडक्ट्स आप देख सकते हो यहाँ पे सिंपल फॉर लूप चला है और उसका एडिशन हम लोग यहाँ पे रिटर्न कर सकते हैं। तो अभी हम लोग देखते हैं प्रैक्टिकल, तो फिर आपको और ज़्यादा आइडिया आएगा। तो फ्रेंड अभी आ जाओ वी एस कोड के अंदर और अभी हम लोग यहाँ पे step by step slowly practice करते हैं, तो फिर आपको और ज़्यादा अच्छे से आइडिया आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ OOPs class and Object. ठीक है, उसके बाद Class को हम लोग डिफाइन कैसे करते हैं, तो पहले आपको लिखना है Class, उसके बाद यहाँ पे आएगा Class का नाम। ठीक है फ्रेंड्स, तो Class का जो नाम होता है वो जनरली हम लोग स्टार्ट करते हैं कैपिटल केस से, मतलब उसका जो फर्स्ट कैरेक्टर होगा वो आपका होना चाहिए कैपिटल। उसके बाद इसके अंदर सिंपल Class का कोड, तो इसके अंदर मैं डायरेक्टली फंक्शन डिफाइन कर सकता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा डेफ, उसके बाद यहाँ पे एग्जीक्यूट करके मैं फिलहाल तो जो मेथड है उसका नाम रखता हूँ। यहाँ पे नंबर वन मैंने पास कर दिया, नंबर टू मैंने पास कर दिया। उसके बाद यहाँ पे सिंपल रिटर्न और यहाँ पे Number one plus number two. उसके बाद तो फ्रेंड यहाँ पे हमारा Class ख़त्म हो जाएगा। तो अभी आपको क्वेश्चन आएगा, तो मैंने जो एग्जांपल अभी आपको दिखा है उसके अंदर इनिट, हर जगह इनिट वाला जो मेथड था, तो वो मेथड अभी मैंने क्यों नहीं लिखा, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो इनिट मेथड होता है उसको हम लोग बोलते हैं कंस्ट्रक्टर और उसको इनिशियलाइज मेथड भी बोलते हैं Python के लैंग्वेज के अंदर। तो उसको डिफाइन करना कंपलसरी नहीं है, मतलब उसको आप यूज़ करो ना करो, डिफाइन करो ना करो, तो उससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो Object-oriented programming के जो बेस्ट प्रैक्टिस है, मतलब Object-oriented coding जब हम लोग करते हैं तो हम लोग कुछ रूल्स फॉलो करते हैं। तो उसके अंदर Class जो है उसका जो नाम है वो कैपिटल होना चाहिए, फिर उसके जितने भी वैल्यू होते हैं वो आपको एक वेरिएबल के अंदर सेव करना है, उसको आपको इनिशियलाइज करना है। तो मतलब ऐसे रूल्स है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी तो हम लोग एकदम छोटे-छोटे कोड कर रहे हैं, जैसे एडिशन किया, फिर आगे भी हम लोग थोड़ा प्रोडक्ट का एडिशन करेंगे, मतलब एकदम छोटे से कोड कर रहे हैं। तो हम लोग को कुछ भी इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं आता है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं आता है और हमारा प्रोग्राम एकदम ईजीली हो जाता है। लेकिन मैंने जैसे बोला कि जब हम लोग एंटरप्राइज एप्लीकेशन बनाते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हम लोग बनाते हैं, तो एक ही फाइल के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे सात लाइन का कोड है, लेकिन एक ही फाइल के अंदर हज़ार दो हज़ार लाइन का कोड आ जाता है। तो मतलब इतना बड़ा बड़ा कोड बनता है, तो उसको मैनेज करना, फिर उसको मेंटेन करना, उसके अंदर फीचर ऐड करना फ्यूचर के अंदर, तो ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। तो इसलिए हम लोग को सारे रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। वैसे आपको मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते रहना है, मतलब वहाँ पे मैं ये जो छोटे-छोटे जो कॉन्सेप्ट होते हैं प्रोग्राम के रूल्स और टिप्स, वो सब मैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, तो वहाँ पे भी आपको एक बार देख लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी हम लोगों ने कुछ इस तरीके से Class बना दिया, अभी हम लोग को इसको करना है यूज़, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे हम लोग फंक्शन को कॉल करते हैं, मतलब उसका नाम लिखना पड़ता है, फंक्शन ब्रैकेट डालो, उसके बाद वो कॉल होता है, उसके बाद वो यूज़ होता है। अदरवाइज उसको वो कॉल नहीं करेगा और उसका कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा। तो हम लोग अगर इतना ही कोड रन करते हैं तो हम लोग को आउटपुट के अंदर कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो उसको हम लोग को कॉल करना पड़ेगा, यूज़ करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, तो अभी हम लोग सीख रहे हैं Object-oriented programming. तो इसके अंदर हम लोग को बनाना होता है Object. तो यहाँ पे Object मतलब सिंपल वेरिएबल। तो मैं यहाँ पे जैसे नाम रख देता हूँ ऐड, और जनरली हम लोग अभी मैंने जैसे बोला कि हम लोग अभी Object-oriented एनवायरनमेंट में काम कर रहे हैं, तो इसीलिए मैं यहाँ पे आ, डाल देता हूँ उसके अंदर Object. तो मतलब हम लोग को पता चले कि ये है ऐड Object. और आपको Object कैसे बनाना है, तो यहाँ पे आपको Class का नाम और उसके बाद आपको यहाँ पे फंक्शन ब्रैकेट जरूर जरूर लगाना है। तो अभी तो फिलहाल हमारे पास इनिट मेथड नहीं है, तो उस वजह से यहाँ पे इसको फिलहाल हम लोग को खाली छोड़ देना है। तो अभी होगा क्या, जब भी आपका प्रोग्राम रन होगा पहले तो ये Class डिफाइन हो जाएगा, उसके बाद जब भी ये लाइन एग्जीक्यूट होगा तो क्या करेगा, ये एडिशन वाला Class कॉल होगा और इसके अंदर जितने भी मेथड होंगे, उसके वेरिएबल होंगे, वो सारे के सारे इसके अंदर स्टोर हो जाएंगे। और जो मेथड है, Object है, उसको आपको कैसे एक्सेस करना है, पहले तो आपको Object का नाम मतलब वेरिएबल का नाम, उसके बाद आपको लिखना है डॉट, और डॉट के बाद जो भी मेथड है, डेटा मेंबर है, वेरिएबल है, उसको आप सिंपली यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मेथड का नाम आ गया एग्जीक्यूट, और एग्जीक्यूट के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे दो पैरामीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको यहाँ पे पास करने हैं दो पैरामीटर। तो अभी मैं इसको रन करता हूँ तो आपको यहाँ पे कुछ एरर आएगी, तो मैं पहले रन करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे टाइप एरर आ रहा है और बोल रहा है कि आपने जो एग्जीक्यूट फंक्शन है उसके अंदर खाली दो ही पैरामीटर पास किया है, लेकिन उसको चाहिए टोटल थ्री पैरामीटर। तो अभी आप सोचोगे तो यहाँ पे तो दो ही पैरामीटर है और यहाँ से हम लोगों ने दो ही पास किया तो, तो सही है, लेकिन वो यहाँ पे तीन क्यों मांग रहा है? तो फ्रेंड अगर आपने जो सिंटेक्स अभी देखा होगा अच्छे से, तो मैंने जैसे बोला तो यहाँ पे जो सेल्फ होता है मतलब Class का खुद का वेरिएबल वो बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर आ ही जाता है और वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ से पास हो ही जाता है। ठीक है, लेकिन हम लोग को यहाँ पे उसको डिफाइन करना पड़ता है और यहाँ पे हम लोग को मतलब जब फंक्शन हम लोग कॉल करेंगे तब हम लोग को यहाँ पे कुछ भी पास नहीं करना पड़ता, मतलब ये जो सेल्फ की जो वैल्यू है वो ऑटोमेटिकली इंटरनली हैंडल हो जाता है। तो ये जो 20 है वो स्टोर होगा नंबर टू के अंदर, 10 है वो स्टोर होगा नंबर वन के अंदर, एडिशन होगा और रिटर्न हो जाएगा। और उसको हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली प्रिंट कर देते हैं और यहाँ पे ब्रैकेट हम लोग क्लोज कर देते हैं, फिर से हम लोग क्लियर करते हैं, रन करते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आउटपुट में थर्टी आ गया। तो फ्रेंड अभी हम लोगों ने ये जो टेक्निक सीखा इसके अंदर मैंने जो इनिशियलाइज मेथड है उसका मैंने यूज़ नहीं किया, तो आपको थोड़ा इजी पड़ेगा समझने के लिए और प्रैक्टिकल के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको पहले तो इसकी प्रैक्टिस कर लेना है। तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। आगे वाले एपिसोड में जो इनिशियलाइज वाले मेथड है, कंस्ट्रक्टर है, उसको हम लोग थोड़ा डीपली देखेंगे और थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन फिलहाल आपको ये जो मैंने एग्जाम्पल करवाया उसकी आपको कर लेना है प्रैक्टिस। और हो सके तो हम लोगों ने जितने भी बेसिक प्रोग्राम सीखे थे, फाइंड इवन ऑड, फिर उसके बाद जो हम लोगों ने सीरीज़ वगैरह प्रिंट किया था, उसको भी आप कुछ इस तरीके से Class के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो। उसके अंदर मेथड बनाओ, पैरामीटर पास करो और जो ऑपरेशन करना है ऑपरेशन करो, वैल्यू रिटर्न करो, यहाँ पे उसका Object बनाओ, मेथड कॉल करो। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन शॉर्ट आपको इसके अंदर डालना है एफर्ट, एफर्ट आपको डालना है इसके अंदर जितना हो सके उतना आपको प्रैक्टिस करना है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपको आइडिया आएगा कि किस तरीके से चीज़ें काम कर रही है, किस तरीके से कोड, programming, Class, Object, ये सब चीज़ें काम कर रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको करना है प्रैक्टिस। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.